अस्सलाम वालेकुम। Welcome to this YouTube channel. I am doctor Faisal Javed. Viewers, आज की वीडियो में मैं आपको ए केयर किट पर कंप्लीट रिव्यू देने जा रहा हूँ कि ए केयर किट के क्या यूजेस हैं, मतलब किस तरीके से इसको यूज़ किया जा किया जा सकता है और इसका क्या सही तरीका इस्तेमाल है। तो वीडियो आगे बढ़ने से पहले आपसे रिक्वेस्ट है, अगर अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो कर लें ताकि डेली बेसिस से आपको मेडिकल के हवाले से अपडेट्स मिलती रहें। जी तो बात करते हैं ए केयर किट की। व्यूअर्स, ए केयर किट जो है ये अनवांटेड प्रेगनेंसी को रिमूव करने के लिए यूज़ की जाती है। इसका एक ही मेन फंक्शन है, ये अनवांटेड प्रेगनेंसी को रिमूव करने के लिए इस्तेमाल की जाती है। ए केयर किट को यूज़ करने से पहले सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ ये देखनी होती है कि आपकी प्रेगनेंसी कितने डेज़ की है। अगर तो आपकी प्रेगनेंसी तीस दिनों से साठ दिनों तक के दरमियान है तो फिर इसको, इसका बेस्ट टाइम यही है इस्तेमाल करने का। अगर तो साठ दिनों से ऊपर की प्रेगनेंसी है तो फिर इसको इस्तेमाल नहीं करना आपने, क्योंकि आपको कुछ खासे बेनिफिट्स नहीं मिलेंगे इसको इस्तेमाल करने से। आगे हम बात करते हैं इसका तरीका इस्तेमाल की कि हाउ टू यूज़। तो इसमें आप देख सकते हैं पांच किस्म की टैबलेट होती हैं। सबसे ऊपर जो एक अलग से टैबलेट है इसको बोलते हैं मैफीप्रिस्टोन, 200 mg की होती है ये। और बाकी की जो चार टैबलेट्स नज़र आ रही हैं इसको बोलते हैं मेज़ोप्रोस्टोन, ये भी 200 माइक्रोग्राम की होती हैं। आपने करना क्या है, आपने जो फर्स्ट वाली टैबलेट है मैफीप्रोस्टोन, आपने इसको मॉर्निंग में नाश्ते के ब्रेकफास्ट के दो घंटे बाद इस्तेमाल करना है, ठीक है। उसके बाद आपने 48 घंटे तक वेट करना है। 48 आवर्स तक वेट के बाद आपने नाश्ते में नाश्ते के बाद दो टैबलेट्स लेनी है, जो बकाया चार टैबलेट्स रह जाएंगी उसमें से दो टैबलेट्स आपने इस्तेमाल करनी है, ठीक है। फिर उसके तीन घंटे बाद आपने दो टैबलेट्स और इस्तेमाल करनी है। इस तरह आपकी चार टैबलेट्स एक दिन में कंप्लीट हो जाएंगी। अब बात करते हैं कि आपको जब आप पाँच पाँचों टैबलेट्स ले लेंगे उसके बाद होगा क्या। जब आपने मैफीप्रोस्टोन इस्तेमाल करेंगे उसके बाद आपको मामूली सी एब्डोमिनल पेन होगी, लेकिन जब आप ये चार टैबलेट्स इस्तेमाल करेंगे मेज़ोप्रोस्टोन, उसके बाद आपको पेल्विक पेन होगी और ब्लीडिंग स्टार्ट हो जाएगी, ठीक है। ये ब्लीडिंग आपको छः से दस दिन तक रहेगी, उसके बाद आपका जो आपकी प्रेगनेंसी है वो ख़त्म हो जाएगी। लेकिन अगर आपको ये टैबलेट्स इस्तेमाल करने के बाद भी ब्लीडिंग नहीं होती तो आपने डॉक्टर से लाजमी रुजू करना है। जी तो व्यूअर्स, यह है ए केयर किट का कंप्लीट रिव्यू। उम्मीद आपको वीडियो पसंद आई होगी। वीडियो को लाइक और शेयर कर दें। Thank you, अल्लाह हाफिज़।